आज हम आपको बताएंगे कि करेले की खेती आधुनिक तरीके से और मचान सिस्टम पे किस प्रकार से की जाती है। जानेंगे कि किस प्रकार उन्होंने करेला की खेती की है और उसमें क्या क्या बेसल डोज दिया है। अभी आपका जो प्लॉट है लगभग कितने दिनों का हो चुका है?
मशीन से बेट लगाई है पूरी।
प्लांट की किस प्रकार अच्छी ग्रोथ है। ये एक महीने का हमारा प्लांट हो चुका है। इसमें आपने बीज की कौन सी क्वालिटी का लिया है? कि अगर हम, हम इसमें बीमारियों की बात करें तो बीमारियों के लिए इन्होंने जो क्या क्या स्प्रे किया है, जो बांस लगाए हुए हैं ये हमें मार्केट में किस रेट में मिलते हैं और इसकी लंबाई क्या रखनी है और ये तार है या डोरी है, किस प्रकार से जो इसकी बंधाई की हुई है, बंधाई की हम पूरी इनसे जानकारी लेते हैं। सर, इसमें जो है बेड से बेड की दूरी क्या है और बांस से बांस की आपने क्या दूरी रखी है?
ये पौधा बहुत ज़्यादा फैलता है ना, तो उसकी ग्रोथ बहुत ज़्यादा होती है, तो इसके बीज भी कम लगेंगे और लगभग दूरी बहुत अच्छी रहती है, इसमें फैलाव बहुत ज़्यादा।
तो उसकी नमस्कार किसान साथियों, mdagro के यूट्यूब परिवार में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। आज हम आपके लिए बहुत ही शानदार और जानकारी वाला वीडियो लेकर आए हैं, जिसमें आज हम आपको बताएंगे कि करेले की खेती आधुनिक तरीके से और मचान सिस्टम पे किस प्रकार से की जाती है। तो आज हम आपको किसान से सीधे रूबरू करवाएंगे और उनसे ही सारी जानकारी लेंगे कि किस प्रकार जो है वो करेले की खेती कर रहे हैं और किस प्रकार उनमें उसमें मुनाफा कमा रहे हैं और किस प्रकार से जो वो पूरे उसको आगे बढ़ा रहे हैं आधुनिक खेती को। तो आइए आज हम बात करते हैं हमारे किसान से ही। तो दोस्तों, किसान साथियों, आज की वीडियो में हम जो बात करने वाले हैं कि इसमें किस प्रकार से जो प्लाट का मतलब निर्माण किया गया है, किस प्रकार से जो इसमें बांस डोरी लगाई गई है, किस प्रकार ड्रिप सिस्टम लगाया है, किस प्रकार इन्होंने मल्चिंग लगाई थी, क्या पौधों को इन्होंने नर्सरी के रूप में तैयार किया था, तैयार करने से पहले क्या-क्या इन्होंने इनमें बेसल डोज दिया था, तो सारी जानकारी हम लेते हैं। हमारे किसान हैं, ये अपना परिचय देंगे एक बार। आप तो सर, आप कितने सालों से जो है ये खेती का काम कर रहे हैं?
मैं दिलीप पाटीदार, गांव बूढ़ा। नहीं, इसी साल किया मैंने पहले।
आपने जो है करेला इसी साल शुरुआत की है?
हाँ हाँ, बाकी तो ड्रिप में मल्चिंग में तो खेती करते आ रहे हैं।
जी।
तरबूज की खेती की, मिर्ची की खेती कर रहे हैं। इस साल करेला लगाया।
इससे पहले इससे पहले आपने कुछ लगाया था?
नहीं, करेला नहीं लगाया, उससे पहले तो अपने मल्चिंग में तरबूज लगाया था।
मैं आपको बता देता हूँ एक बार कि हमारे जो किसान हैं इनका नाम है श्री दिलीप पाटीदार जी और ये हमारे आ, ही पास ही के इलाके के हैं। आ, इनका एक शॉप है अंबिका इंटरप्राइजेस करके, हमारे पास ही के बड़े शहर में, जहाँ पे ये ड्रिप मल्चिंग का सप्लाई करते हैं श्री दिलीप जी। आज उनसे हम जानेंगे कि किस प्रकार उन्होंने करेला की खेती की है और उसमें क्या-क्या बेसल डोज दिया है, किस प्रकार उस पौधे को जो इन्होंने नर्सरी के रूप में लगाया है, सीधा लगाया है, बेड प्रिपरेशन किस प्रकार किया है, क्या-क्या फर्टिगेशन देते हैं और बीमारियों से बचाने के लिए जो ये क्या-क्या छिड़काव करेंगे, सारी जानकारी आज हम पूरे वीडियो में लेंगे। तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा और वीडियो अगर जानकारी वाला लगे तो अधिक से अधिक किसान साथियों तक शेयर कीजिए, ताकि इसी प्रकार की जानकारी जो है हमारे और भी किसान साथी जान सके और इस प्रकार की आधुनिक खेती कर सकते हैं। तो सर, सबसे पहले आप ये बताइए कि आपने इन पौधों को नर्सरी के रूप में लगाया था या सीधे यहीं लगाया था?
डायरेक्ट सीधा ही लगाया था।
तो ये अभी आपका जो प्लॉट है लगभग कितने दिनों का हो चुका है?
ये लगभग एक महीने का हो गया है।
एक महीने का ये प्लाट हो चुका है। प्रिपरेशन में आपने इसमें क्या क्या डाला था, खाद वगैरह जो जो है?
डीएपी का एक कट्टा डाल रखा है, पोटास का डाल रखा है, मैग्नीशियम और फेरस और सब डाल रखा
और सर देसी खाद की हम बात करें तो देसी खाद में आपने डाला है एक ट्राली जो बड़ी वाली?
है। ए, एक ट्राली डाला है। हाँ पटिया हाँ बड़ी वाली।
तो इनका कहना है कि इन्होंने लगभग दो ट्रॉली के समथिंग देसी खाद यहाँ पे डाला है और उसके बाद फिर उन्होंने अपने रोटावेटर चला के जुताई की,
हाँ रोटावेटर।
देसी खाद डाल के रोटावेटर से जुताई की। उसके बाद जो है बेड बनाए हुए,
मशीन से बेट लगाई है पूरी और ड्रिप इरिगेशन सब साथ लगता है इसमें, मल्चिंग भी साथ लगती है और ड्रिप भी साथ लगता है।
मतलब जब बेड बनता है तभी इसमें ड्रिप और मल्चिंग दोनों को काम होगा।
हाँ दोनों का काम हो जाता है।
जी। अ, तो अ, इसमें आपने जो बेसल डोज का हमें बता दिया है कि आपने एक बैग डीएपी, एक बैग मैग्नीशियम का और एक बैग पोटाश का अपने बेसल डोज में इसको दिया है।
हम्म हम्म हम्म।
और ये हमारा प्लांट जो है एक महीने का हो चुका है और इसमें जो आप देख सकते हैं कि प्लांट की किस प्रकार अच्छी ग्रोथ है। ये एक महीने का हमारा प्लांट हो चुका है, इसमें बेल अच्छे से चढ़ चुकी हैं, सबने अच्छे से इसको जकड़ के पकड़ लिया है। अब ये बेल इस प्रकार से चलेगी और पूरा यहाँ पे जो है गुफा के जैसा बन जाएगा। जब ये बेल बड़ी होगी, ये पौधे बड़े होंगे तो उस प्रकार से। और अ, मचान बनाने से या ये लगाने से क्या होता है कि फ्रूट की लंबाई ज़्यादा रहती है और वो छोटे-छोटे नहीं होते हैं, लटकने के कारण अच्छे लंबे बनते हैं। तो <clears throat> sir आपने बीज की कौन सी क्वालिटी का लिया है, किस कंपनी?
ये ज़मीन का आता ना झालरी।
सिमिनियस का झालरी, वो आपने करेला लगाया।
हाँ।
तो ये बरसाती करेला नहीं है?
नहीं बरसाती है ना ये।
नहीं, वो जो छोटे-छोटे करेला आते हैं, ये अपना हाइब्रिड वाला करेला।
नहीं वो नहीं वो नहीं है, ये लंबे वाले हैं, ये हाइब्रिड वाला है, एक फीट से डेढ़ फीट होता नहीं है, ये वाला है।
और अगर हम इसमें बीमारी की बात करें तो अभी तक इसमें कोई बीमारी देखने को मिली है?
नहीं नहीं कुछ भी नहीं है।
अभी तक कोई बीमारी नहीं है इसमें?
नहीं बीमारी नहीं है।
जी, तो अगर आप इसमें अगर बीमारी आती है तो उसमें प्रिवेंटिव के रूप में आप क्या-क्या छिड़काव करेंगे? तो अगर हम, हम इसमें बीमारियों की बात करें तो बीमारियों के लिए इन्होंने जो क्या-क्या स्प्रे किया है,
प्रोपेनोसाइपर और इमिडा और रेडोमिल पचास एम एल तीनों का स्प्रे किया है, कल कल किया है स्प्रे, पहला पहला स्प्रे किया है।
तो तो ये आपने इसमें ट्रैक्टर से स्प्रे किया है?
नहीं नहीं अपने छोटे पंप से स्प्रे किया है।
तो ये इन्होंने इस पूरे एक एकड़ के प्लॉट, एक एकड़ का प्लॉट है, एक एकड़ के प्लॉट में इन्होंने जो है छोटे स्प्रे से, जो हमारे इधर उसको जुगाड़ वाला स्प्रे बोलते हैं, उससे इन्होंने इसमें पूरे में स्प्रे किया है।
हाँ एक एकड़ का प्लॉट।
तो इमेडा, प्रोफेनोसाइपर और रेडोमिल का जो है पूरे प्लाट में बीमारी नहीं होने के बाद भी प्रिवेंटिव के रूप में उसका स्प्रे किया है। अब अगली बात आती है कि ये जो बांस लगाए हुए हैं ये हमें मार्केट में किस रेट में मिलते हैं और इसकी लंबाई क्या रखनी है और ये तार हैं या डोरी हैं, किस प्रकार से जो इसकी बंधाई की हुई है, बंधाई की हम पूरी इनसे जानकारी लेते हैं। तो ये जो है आपने बांस कितने रुपए में लिया, कितने फीट का है और किस प्रकार से लगाया?
ये बांस लगभग पिचहत्तर रुपये का पड़ा है, लगभग पंद्रह फीट का। उसमें हमने साढ़ा सात फीट के टुकड़े दो दो करके लगाए हैं।
जी तो
और इसमें डोरी है, ये डोरी है डेढ़ सौ रुपये किलो आती है करीब।
ये ब्लैक वाली जो डोरी दिख रही है,
हाँ ब्लैक वाली बढ़िया वाली डोरी आती है, ये कल की भी आती है, इससे कम वाली नहीं, नहीं ये है तागा है, तागा दो सौ रुपये किलो के करीब करीब है, दो सौ दस रुपये करीब एक किलो में आता है।
तो आपने इसमें जीआई के तार का बिल्कुल यूज़ नहीं किया है?
नहीं नहीं जी आई का बिल्कुल नहीं है।
तो इस डोरी को यूज़ करने का आपका क्या मकसद रहा है?
जे
मतलब आप
इसका मकसद है कि मजबूत भी है, उसके बाद इसमें क्या है कि ऊपर चढ़ने में तकलीफ़ नहीं आएगी, इससे गर्म नहीं होगा। गर्म जैसे वो तार लगाते तो पौधे में कट आ जाता है, वो नहीं आएगा। गर्म में कितनी भी गर्मी पड़े ना तो उससे ख़राब नहीं होता है पौधा।
जी तो तार नहीं लगाने का जो सबसे बड़ा रीज़न आपने जाना कि तार लगाने से पौधों के आ, कट लग जाते हैं और उसकी वजह से वो वहाँ से टूट कर गिरने लग जाते हैं, तो उसकी वजह से इसमें डोरी का यूज़ किया गया है। तो हमारे किसान ने कुछ नया यहाँ पे एक्सपेरिमेंट किया है। तो इस प्लांट को हम आपको आगे भी अपडेट देंगे कि किस प्रकार ये बड़ा होता है, इसकी harvesting किस प्रकार से निकलती है, उसका हम नेक्स्ट वीडियो आपको एक बार फिर से देंगे। और आइए हम बाकी और जानकारी इनसे लेते हैं। तो अब हम इनसे जानते हैं कि ये खरपतवार नियंत्रण का जो है किस प्रकार से पूरे प्लाट में मैनेज करेंगे।
इसमें तो छोटा हाथ का रोटावेटर है, उसको घुमा के न खरपतवार स्प्रे बहुत कम करते हैं हम, खरपतवार के नाम से बहुत स्प्रे कम करते हैं।
जी तो जो किसान लोग स्प्रे करते हैं खरपतवार को मिटाने के लिए, वो ना करके वो जो हमारे किसान बता रहे हैं कि छोटा रोटावेटर चलाकर उसको सारे को मिट्टी के अंदर मिला दिया जाता है, जिससे कि कीटनाशकों से बचाव होता है और फसल को उससे कोई नुकसान नहीं होता है और कीटनाशकों का यूज़ कम करने से हमारी फसल जो है अच्छी रहती है। सर इसमें जो है बेड से बेड की दूरी क्या है और बांस से बांस की आपने क्या दूरी रखी है?
लगभग बेड से बेड सात फीट की दूरी रखी है और बांस से बांस की करीब दस से बारह फीट है दूरी।
जी, और प्लांट से प्लांट की दूरी कितनी रखी गई है सर?
ये तीन फीट के करीब। प्लांट से, हाँ प्लांट से प्लांट तीन फीट है।
तीन फीट की दूरी रखी है। तो सर ये जो तीन फीट रखने के पीछे आपका कोई अलग औचित्य?
नहीं उचित नहीं, ये पौधा बहुत ज़्यादा फैलता है ना, तो उसकी ग्रोथ बहुत ज़्यादा होती है, तो इसके बीज भी कम लगेंगे और लगभग दूरी बहुत अच्छी रहती है, इसमें फैलाव बहुत ज़्यादा।
तो उसकी
जैसे ये पौधा है अभी नज़र आ रहा है आपके, यह कितना फैल गया, अब ये और फुटन आ रही है, पूरा फैल के ऊपर जाएगा ये और ऊपर पूरा फैल जाएगा ये।
जी। तो ज़्यादा दूरी रखने का एक मतलब ये भी है कि इसमें अगर एक प्लांट में बीमारी अगर आती है तो ज़्यादा दूरी होने के कारण वो दूसरे प्लांट में ट्रांसफ़र नहीं हो पाती है, और अगर दूरी रहेगी तो इनका, जैसे कि हमारे किसान बता रहे हैं कि इनका फैलाव बहुत ज़्यादा होता है, तो फैलाव होने के बाद इसमें जैसे एयर पास होती रहेगी ताकि ये बीमारियों से बचे रहेंगे और इनकी ग्रोथ जो है बहुत अच्छी तरीके से होती रहेगी। तो आज का वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए, और इसी प्रकार की जानकारी वाले वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अधिक से अधिक किसानों को हमारे साथ जोड़िए। इसका नेक्स्ट पार्ट जो harvesting वाला होगा हम आपको बताएंगे। आज के लिए इतना ही। जय जवान, जय किसान, जय हिंद।